हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी बहुत बहुत बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ ऐसे Laddu की रेसिपी शेयर करूँगी जिसे खाने के बाद आपका कमर का दर्द, जोड़ों का दर्द बिल्कुल गायब सा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, हमने इसमें ना ही चीनी का यूज़ किया है और ना ही गुड़ का यूज़ किया है। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनके तैयार होती है और बनाना बहुत ही आसान है और आप इसे एक बार बनाकर महीनों स्टोर कर सकते हैं और आप इसे किसी भी फेस्टिवल पर बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो देर नहीं करेंगे फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करेंगे। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे अंजीर लिया है और अंजीर को मैंने क्या किया था, रात में ही भिगो दिया था ताकि ये बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो सके। तो और इसके ऊपर के हिस्से को मैं इस तरह से कट कर दूँगी और इस तरह से मैं यहाँ पे सभी अंजीर को ऊपर के हिस्से को कट करके तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पर इस तरह से मैं इसे कट कर लूँगी। तो फ्रेंड्स, इसे हमें ग्राइंड करके तैयार करना है। तो इसे हम क्या करेंगे, मिक्सी में डाल देंगे और हमें इसमें ना ही दूध ऐड करना है और ना ही पानी ऐड करना है और बिल्कुल कोर्सली ही हमें ग्राइंड करके तैयार करना है। हमें इसका पेस्ट वगैरह कुछ भी नहीं बनाना है। तो मैंने इसे मिक्सी में ऐड कर दिया है और इसे मैं ग्राइंड करके तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरह का ग्राइंड होकर तैयार हुआ है। इसे हम साइड में रखते हैं। दूसरी तरफ मैंने यहाँ पे गोंद लिया है, ये हमारे कमर दर्द के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। साथ ही मैंने यहाँ पे कोकोनट का पाउडर लिया है वो, और थोड़े से मैंने यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। तो ड्राई फ्रूट्स फ्रेंड्स जो भी आपके पास हो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। साथ ही हम यहाँ पे थोड़े से सीड्स भी ऐड करेंगे, जिसमें मैंने पम्पकिन सीड का यूज़ किया है। आप यहाँ पे कोई भी सीड का यूज़ कर सकते हैं। अब हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई लिया है, दो चम्मच घी ऐड कर देंगे और सभी को ड्राई फ्रूट्स को हम क्या करेंगे, एक एक करके पहले इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने से जो भी इसके अंदर जो मॉइस्चर है फ्रेंड्स वो ख़त्म हो जाता है और हमारा जो Laddu है वो काफ़ी टाइम तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। तो मैंने सबसे पहले यहाँ पे बादाम को फ्राई कर लिया है। साथ ही मैंने यहाँ पे अखरोट भी इसमें ऐड कर दिया है, उसे भी हम दो से तीन मिनट तक इस तरह से फ्राई कर लेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे काजू ऐड किया है, उसे भी हमें रोस्ट कर लेना है, अच्छे से फ्राई कर लेना है। और सभी जो भी चीज़ें मैं इसमें ऐड करूँ ऐड करूँगी सभी को हमें फ्राई करके यूज़ करना है। तो यहाँ पर थोड़ा सा बिल्कुल पिस्ता है तो मैंने उसे भी फ्राई कर लिया है। आप यहाँ पे पिस्ता की क्वांटिटी ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद गोंद को भी हमें इसी इस तरह से फ्राई कर लेना है, बिल्कुल क्रिस्प तक होने तक हमें इसे फ्राई करना है गोंद को। और यहाँ पर आप देख सकते हो गोंद को भी मैंने थोड़ा थोड़ा करके ही फ्राई किया है। लास्ट में मैंने जो अंजीर था ग्राइंड करके रखा था वो हम घी में ऐड कर देंगे और इसे हम अच्छे से इसे पका लेंगे। इसके अंदर बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, अदरवाइज़ आपका जो Laddu है वो ख़राब हो सकता है। तो इसलिए मैंने क्या किया, यहाँ पे इस तरह से डालने के बाद इसे हम पाँच से सात मिनट लगेंगे और बहुत अच्छे से ये बिल्कुल ड्राई जैसा होके तैयार हो जाएगा, इसका मॉइस्चर बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड जो गोंद था उसे मैं थोड़ा सा इस तरह से लेकर मैं इसे क्रश कर दूंगी। आप इसे मिक्सी में भी क्रश कर सकते हैं, ग्राइंड कर सकते हैं। तो ये देखिए ये बहुत ही ईजिली इस तरह से क्रश हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स भी ठंडा हो गया है, अब इसे भी हम मिक्सी में डालकर इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो बिल्कुल दरदरा सा ही ग्राइंड करके तैयार करना है, बिल्कुल कोर्स पाउडर नहीं बनाना है।
और सभी चीज़ों को मैं एक साथ ही इसमें डाल दूँगी। पम्पकिन सीड्स भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है और सभी ड्राई फ्रूट्स को डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर दूँगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये ड्राई फ्रूट्स का हमारा पाउडर बनके बिल्कुल तैयार हो गया है। उसके बाद जो अंजीर को हमने फ्राई करके रखा था वो हम इसमें डाल देंगे और डालने के बाद इसे हमें बहुत अच्छे से मिक्स करना है। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे डेट्स का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे अंजीर का यूज़ किया है और इस तरह से मिक्स कर लेंगे। आप इसमें किशमिश वगैरह और कोई भी सीड्स डाल सकते हो, पम्पकिन सीड हुआ या फिर सनफ्लावर सीड हुआ या फ्लैक्स सीड भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से हमें इसे मिक्स कर लेना है और आप देख सकते हो इस तरह का मिक्सचर हमारा बनके तैयार हुआ है। और उसके बाद अब मैं इसे Laddu बनाकर तैयार करूँगी। आप चाहो तो इसके बार भी बनाकर तैयार कर सकते हो, और लेकिन मैंने यहाँ पे इस तरह का Laddu का शेप दिया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी और वीडियो ज़रा भी अच्छी लगे तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और ये Laddu आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। इसमें जो गोंद का क्रंची फ्लेवर आता है वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होता है। और फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को फेस्टिवल्स पर भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। अगर आप चीनी या फिर गुड़ खाना पसंद नहीं करते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी सा रेसिपी है। और अगर आप एक महीने तक इस Laddu के साथ एक गिलास दूध अगर आप पीते हैं फ्रेंड्स, तो आपका कमर का दर्द, जोड़ों का दर्द बिल्कुल गायब सा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी बनके तैयार होती है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें, आपको बेहद पसंद आएगा। और आप इस Laddu को बच्चों को भी दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको एक तोड़ के भी दिखाती हूँ, आप देख सकते हो अंदर का टेक्सचर। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और ये अमेजिंग सी Laddu की रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और बहुत ही ज़्यादा आपको टेस्टी सा ये फ्लेवर देने वाला है और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगने वाला है। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं ऐसे ही नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में। Okay, bye and take care friends.